नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। फाइव मिनट स्टोरी पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हाँ जी, हैप्पी वैलेंटाइन डे। आपको वैलेंटाइन डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों भरा हो और आपका, आपको आपका सच्चा प्यार मिले और आप हमेशा खुश रहें। एक छोटा सा बच्चा गांव के अंदर बेर के पेड़ के नीचे खड़ा था, क्योंकि शिवरात्रि पर शंकर भगवान को बेर अर्पण किए जाते हैं और बेर उन्हें बेहद पसंद है और ये मौसम भी बेरों का है, तो बेर का, बेर का एक ठेला देखकर ये कहानी जहन में आ गई। और वो बेर के पेड़ के नीचे खड़ा होकर बेर के पेड़ पर ज़ोर से पत्थर मारता है, लेकिन उसे पता नहीं होता कि पेड़ के उस तरफ से राजा की सवारी निकल रही होती है और राजा जी के सर फट जाता है, उसमें से खून निकलने लगता है। बच्चा घबरा कर घर भाग जाता है। खैर, सैनिक आते हैं, उसके परिवार वालों को पकड़कर राजा के सामने प्रस्तुत करते हैं। राजा पूछता है, तुमने ऐसा क्यों किया? तो कहता है, क्योंकि मुझे भूख लगी थी, मुझे बेर खाना था, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। घर वाले भी रोना धोना शुरू कर देते हैं, माफ़ कर दो, माफ़ कर दो। वो माफ़ी मांगना शुरू कर देता है, पर राजा उससे बोलता है, तुम सब चुप रहो, मुझे बच्चे से कुछ सवाल पूछने हैं, उसका जवाब मुझे बच्चे से ही। राजा बच्चे से पूछता है कि तुमने पेड़ पर पत्थर क्यों मारा? तो बोला बेर खाने के लिए। तो बोला क्यों? कह रहा क्योंकि मुझे भूख लगी थी। कह रहा अगर तुम पत्थर मारते और बेर गिरते तो कितने गिरते? कह रहा तीन चार बेर गिरते। कहता तुम क्या करते? कहता मैं खा लेता हूँ। राजा तुरंत सभी लोगों को बुलाता है और कहता है मेरे आसपास मेरे पास पांच गाँव हैं और वो पांचों गांव इसको दे दो। और सब बड़े हैरान होते हैं और राजा उसे विदा कर देता है। तो उसका मंत्री पूछता है ये क्या कर रहा है, उसने आपका सर फोड़ दिया, उसे सज़ा देने की जगह पर आपने उसे अपने जो आपके पुरखों के गांव पड़े हुए थे पांच गांव आपने दे दिए, कुछ समझ में नहीं आया कि आपने ऐसा क्यों किया। तो राजा कहता है कि पत्थर मार रहा था वो पेड़ पर और फिर भी पेड़ उसे चार पांच बेर खाने के लिए दे रहा था, तीन चार बेर खाने के लिए दे रहा था, तो मैं तो राजा हूँ, इन सबका परमपिता परमात्मा हूँ, इनका कर्ता धर्ता हूँ, तो राजा होने के नाते अगर उसने मेरे सर पर पेड़ मारा, पत्थर मारा है, तो मेरा इतना फ़र्ज़ तो बनता है कि मैं अपने आसपास के तीन चार गाँवों से दे दूँ। कहानी छोटी सी बड़ी बड़ी खूबसूरत है। हमें तो हमारे पड़ोसी, हमारे हमें तो हमारे दोस्त, रिश्तेदार, पड़ोसी, कुलीग्स जब पत्थर मारते हैं तो हम पत्थर का जवाब सिर्फ पत्थर से देते हैं, अच्छा अब तुझे देख लेंगे, हम तुझसे बदला लेंगे। तो कभी किसी को माफ़ कर कर देखिए, और किसी को माफ़ करने का दिन आज से बेहतर हो ही नहीं सकता। चलिए वो आपसे माफ़ी नहीं मांग रहा, चलिए वो फ़ोन नहीं कर रहा, उसकी फितरत है, उसके संस्कार हैं, वो अपने घर वालों के जो अपने घमंड और अपनी जिसे कहते हैं एजुकेशन को दिखा रहा है। क्यों ना आज हम शुरुआत करें, क्यों ना एक फूल भेज दें, क्यों ना हम बात करें, क्यों ना हम सॉरी बोल दें, क्यों ना हम दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाएं। फिर उधर से दोस्ती का हाथ बढ़े ना बढ़े, लेकिन नींद बड़ी सुकून भरी आएगी कि झुके आप, क्योंकि जहाँ झुकते हैं उन्हीं झुके हुए पेड़ों पर फल लगते हैं। इसलिए झुकना सीखिए और लोगों को माफ़ करना सीखिए और माफ़ी मांगना सीखिए, फ्यूचर अच्छा होगा। आप सभी को हैप्पी वैलेंटाइन डे, आपका प्यार आपको मिले और आज की शाम आपकी बहुत खूबसूरत जाए। कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिए।